शास्त्र पढ़ने तो हैं, परंतु पढ़े कहाँ से, शुरुआत कहाँ से करें? लोग बोलते हैं कि ये वाला पढ़ो, वो मत पढ़ो, ये वाला पढ़ो, वो मत पढ़ो, वेद पढ़ो, पुराण मत पढ़ो, पुराण पढ़ो, संहिताएं मत पढ़ो, ये स्मृति पढ़ो, वो स्मृति पढ़ो, ये नीति पढ़ो, ये सूत्र पढ़ो। परंतु शुरुआत कहाँ से करें? क्योंकि हमारे यहाँ तो हज़ारों हज़ारों शास्त्र हैं, उसमें भी हज़ारों हज़ारों टीकाएँ हैं हर शास्त्र के ऊपर। तो ऐसे में हम किस लेवल पे हैं उसके अनुसार हम शुरुआत कहाँ से करें, कौन से शास्त्र के बाद कौन से शास्त्र पढ़ने चाहिए, कहाँ से पढ़ने चाहिए, कौन से कौन से हमारे पास ऑप्शंस हैं, इन सभी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। परंतु और कुछ भी जाने उससे पहले हमारे लिए यह जानना बहुत आवश्यक है कि यदि आप शास्त्र पढ़ना चाहते हो तो आपकी शास्त्रों से एक्सपेक्टेशंस क्या है, आप किस एक्सपेक्टेशन के साथ, किस उद्देश्य के साथ आप पढ़ना चाहते हो। तो यदि आप शुरू कर रहे हो तो आपको यह दिखेगा कि इनमें से ही, इन पांच में से ही एक आपका जनरली उद्देश्य होता है शास्त्र पढ़ने का। सबसे अधिकतर लोग शास्त्र पढ़ना इसलिए शुरू करते हैं क्योंकि उनको धर्म का, धर्म पालन के लिए इंस्ट्रक्शंस चाहिए होते हैं। जैसे कि जब व्यक्ति किसी साधु के कांटेक्ट में आता है, किसी घर पर कोई साधु आ गए, या फिर वो गलती से किसी साधु से मिल लिए, या फिर कहीं इंटरनेट पर कोई रील या फिर कोई वीडियो देख लिया जिनसे उनके हृदय में परिवर्तन हुआ, उनको इंस्पिरेशन मिला कि मुझे अभी शास्त्र पढ़ने चाहिए, ये सब नॉनसेंस और सब चीज़ें हैं, उसमें से सारा दिमाग अभी धीरे धीरे निकाल कर शास्त्रों की ओर जाकर अपने धर्म का पालन करना सीखना चाहिए। तो उसके लिए लोग, अधिकतर लोग धर्म पालन के लिए शास्त्र पढ़ना चाहते हैं। दूसरा इंटेंशन होता है मोक्ष प्राप्ति, जिसको हम भक्ति भी कह सकते हैं। मोक्ष के बहुत सारे प्रकार हैं वैसे देखें तो, हालांकि this is not that video जिसके अंदर हम यह बात करेंगे, परंतु हाँ यहाँ पर हम दोनों को एक में ही ले लेंगे, भक्ति और मोक्ष। किसी को भक्ति प्राप्त करने के लिए शास्त्र पढ़ने होते हैं या फिर मोक्ष प्राप्त करने के लिए शास्त्र पढ़ने होते हैं। ये दूसरा उद्देश्य हो गया। तीसरा उद्देश्य होता है कि कोई व्यक्ति बस जिज्ञासु है, क्यूरियस है शास्त्रों को पढ़ने के लिए, जिसके तीन प्रकार के लोग इसके अंदर हो सकते हैं। सबसे पहला है कि श्रद्धावान लोग हैं, जिनको श्रद्धा है अपने धर्म पर, sanatan संस्कृति पर श्रद्धा है। अब बस यह है कि अब तक वो कभी पढ़ नहीं पाए, परंतु अब वे पढ़ना चाहते हैं, तो वो श्रद्धा के साथ शुरू करते हैं। दूसरे हैं तटस्थ प्रकार के, मतलब कि कोई ऐसा श्रद्धा वद्धा नहीं है, अभी कोई इतना डीप फेथ नहीं है, परंतु शुरू करना है कि कहीं से उनको इंस्पिरेशन मिला है, तो अभी उनको जिज्ञासा हुई है कि इतनी सारी बातें हो रही है, यदि sanatan संस्कृति के बारे में, sanatan शास्त्रों के बारे में इतनी इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें सुनने को मिल रही है, व्हाई नॉट ट्राई, शुरुआत कर कर देखते हैं। तो ऐसे तटस्थ लोग होते हैं, वो ओपन होते हैं दोनों चीज़ों के लिए कि ये हो सकता है, वो हो सकता है, जो भी होगा देखा जाएगा। फिर तीसरे प्रकार के लोग होते हैं, वो होते हैं देश द्वेषी लोग। द्वेषी लोग वे लोग होते हैं जो कि शास्त्र इसीलिए पढ़ते हैं क्योंकि उसमें से उनको ऐसी चीज़ें निकाली हैं जिससे वो शास्त्रों को बदनाम कर सके। कुछ ना कुछ करके शास्त्रों को फॉल्टी दिखाना, उसमें से गलतियाँ निकालने का प्रयास करना, फॉल्ट फाइंडिंग करना, उसको गलत तरीके से समझाना, ऐसे लोग भी होते हैं जो कि द्वेषी लोग होते हैं। यह लोग जनरली आपको मिलेंगे जो लोग क्लियरली क्लियरली लेकर बैठे कि ये तो इनको ये वाले शास्त्र तो गलत ही है। हमारे sanatan धर्म में भी ऐसे ऐसे लोग होते हैं जो कि पर्टिकुलर सेट ऑफ शास्त्रों को कम्प्लीटली गलत बताते हैं। और धर्म की बात की तो क्या ही बात करनी है, वो तो बहुत सारे प्रयास करते हैं काफ़ी जगह पर, हर कोई ऐसा नहीं है। मेरे काफ़ी ऐसे मित्र हैं जो कि जैसे कि मुसलमान हैं परंतु हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। हमारे साथ अखाड़ा में आते थे तो वो हनुमान चालीसा का पाठ भी करते थे और साथ में साथ में ramayana भी उनका पूरा परिवार साथ में बैठकर देखता था। तो ऐसे भी लोग हैं, ऐसा नहीं है कि हर कोई ऐसा होता है, परंतु कुछ कुछ लोग तो हैं जो ऐसा प्रयास कर रहे हैं, तो वो लोग द्वेषी लोग हैं। और फिर पांचवें प्रकार के आते हैं जो है अर्थ का अर्थ और काम की पूर्ति करने वाले, जिनको कुछ ना कुछ चाहिए है उसके अंदर। उसमें इसमें काफ़ी पेटा प्रकार हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे, परंतु हाँ प्रकार होते हैं ऐसे जिन लोगों को कुछ चाहिए है कि मैंने सुना है शास्त्र में ये करने से ये मिलता है, ये वाला मंत्र करने से ये मिलता है, इसको करेंगे तो ये मिलेगा वो मिलेगा। तो अपने अर्थ की प्राप्ति करने के लिए, अपनी काम की पूर्ति करने के लिए भी लोग शास्त्रों का पठन करना चाहते हैं। हालांकि अर्थ की एक्चुअली प्राप्ति धर्म का पालन करने से ही होती है, परंतु that is the topic for some other day. तो मुख्य इतने प्रकार के लोग होते हैं। अब इनमें से आपको इतना हम गारंटी दे सकते हैं कि जो द्वेषी लोग हैं ना, जो अपने द्वेष के भाव से शास्त्र पढ़ने पढ़ने का प्रयास कर रहे हैं, वो कभी भी शास्त्र को न समझ सकते हैं और न ही उसको कभी रियलाइज कर सकते हैं। फिर वो कहीं से भी पढ़े कोई फर्क ही नहीं पड़ता उनके लिए, ठीक है। तो द्वेषी लोगों के लिए वैसे सच में देखे तो वो कहीं से भी पढ़े हमको कोई कोई फ़र्क पड़ना भी नहीं चाहिए। जिन्होंने क्लियरली वही करके बैठ गए हैं कि नहीं मैं तो मैं तो नहीं मानता हूँ, मुझे पढ़ना क्यों है, क्योंकि मुझे पता है कि ये गलत है और मैं उसको प्रूव करके रहूँगा, एंड I am sure, मतलब अपना ईगो लेकर बैठे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए आप भूल जाइए, वो उनका रियलाइजेशन या फिर उनका अंडरस्टैंडिंग शास्त्रों में कभी नहीं बैठेगा। उनसे थोड़े अच्छे हैं वो लोग जो लोग अर्थ और काम की पूर्ति के लिए शास्त्र पढ़ते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। और हालांकि यह समझिए कि यदि आप अर्थ और अर्थ और काम की पूर्ति के लिए शास्त्र पढ़ने का प्रयास करोगे तो आपका रियलाइजेशन थोड़ा टफ होगा, ऑल्दो इट्स नॉट इम्पॉसिबल. ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं होगा उससे। हमने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो लोग किसी ना किसी ना किसी इच्छा से भक्ति शुरू करते हैं, किसी ना किसी इच्छा से शास्त्र पढ़ना शुरू करते हैं, परंतु फिर उनका पूरा हृदय परिवर्तन हो जाता है शास्त्र पढ़ने से और उनकी इच्छाएं और ये सारी चीज़ें फिर निकल जाती है। तो हालांकि यदि आप इसको लेकर बहुत एडमेंट है, बहुत ही ज़िद्दी है कि नहीं मुझे तो ये करना है इसलिए ही पढ़ना है, ये है वो है, तो थोड़ा टफ हो सकता है, बट फिर भी आपको पढ़ना चाहिए। तो द्वेषी लोगों की तो हम बात नहीं करते हैं, परंतु और जो लोग हैं ना, उनके लिए कैसे पढ़ना चाहिए उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। यह जो मेथड भी हम जो दे रहे हैं वो अर्थ और काम पूर्ति करने, करने के उद्देश्य से जो शास्त्र पढ़ते हैं उनके लिए थोड़ा टफ होगा, परंतु फिर भी उनको प्रयास करना चाहिए, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जो प्रिंसिपल्स इसमें बताए हैं वो प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जाता है। फिर भी आपको प्रयास करना चाहिए, जिससे आप, आपको पता चलेगा कि यदि आप प्रयास भी करते हो ना, तब आपको पता चलेगा कि जो आप मांग रहे थे, जो काम की पूर्ति, जो अर्थ की प्राप्ति के लिए जो ये सब कर रहे थे, वो सच में इतनी बड़ी चीज़ थी नहीं। तो <clears throat> अभी अगला प्रश्न यह आता है कि शास्त्र कैसे पढ़ें। वैसे शॉर्ट में बताए तो आइडियली तो आपको गुरु परंपरा के अंडर ही पढ़ना चाहिए। आपको प्रयास करना चाहिए कि जो ऑथेंटिक गुरु परंपरा है, जो कि भगवान से शुरू होती है और ऑथेंटिकली जो गुरु शिष्य परंपरा अटूट रूप से चलती आ रही है, उस परंपरा के अंदर आप जाइए। परंपरा का मठ हो कहीं पर, कहीं पर उनका आश्रम हो, तो वहाँ पर अप्रोच कीजिए, उनसे बात कीजिए कि मुझे आपकी परंपरा में सीखना है, तो वो आपको गाइड करेंगे आगे, और फिर वो जैसे बोले वैसे एग्जैक्टली आप उसको फॉलो कीजिए। यदि आप ऑलरेडी किसी परंपरा में हो तो आपको वैसे पता चलेगा कि हम जो यहाँ पर बोल रहे हैं वो अधिकतर अधिकतर सेम ही है, परंतु फिर भी यदि उनके कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है तो आप उनको फॉलो कर सकते हो। ना ही सिर्फ कर सकते हो, आपको वही करना चाहिए। अपने गुरु परंपरा को हमेशा प्राइमरी रखना चाहिए, उसके बाद और सब सेकेंडरी होते हैं। पर यहाँ पर हम अज्यूम कर रहे हैं कि आप अभी किसी किसी गुरु परंपरा गुरु परंपरा में नहीं है जिसमें आपको क्लियर क्लियर गाइडेंस मिल रहा है, या फिर आप गुरु परंपरा में ही नहीं है। इन दैट केस क्या किया जाए? तो यदि आपको शास्त्र पढ़ने हैं तो सबसे पहली बात आपको यह देखनी चाहिए कि आपका मन क्लीन होना चाहिए, आपका <clears throat> चित्त है वह क्लीन होना चाहिए। जिन लोगों को नहीं पता है, यह जो हम वीडियो बना रहे हैं, यह आज हमारे जो बॉस सीरीज़ है जो हम बना रहे हैं, जो इस पुस्तक के ऊपर आधारित है, सनातन संस्कृति का मूल ज्ञान, जो कि हमारा बेस्ट सेलिंग पुस्तक है और हज़ारों लोगों ने इसको पढ़ा है और उनका जीवन बदला है। यदि आप उन लोगों की स्टोरी भी देखना चाहते हो तो आप अमेज़ॉन पर बॉस बुक लिख सकते हो, आपको मिल जाएगी, लोगों के आप रिव्यू भी पढ़ पाओगे और आपको पता चल जाएगा कि उस इस पुस्तक इस पुस्तक से लोगों के जीवन में क्या फ़र्क आया है। और यदि आप लेना चाहते हो तो हमारी Website से ले सकते हो, सभी लिंक्स आपको मिल जाएगी। अमेज़ोन से भी ले सकते हो, नो डाउट, बट Website से लोगों लोगे तो बहुत ही आप, आपको लक्ष्मी रूप में आपको लक्ष्मी के रूप में आपको भी काफ़ी फ़ायदा होगा और अमेज़ोन का जो खर्चा जाता है तो हमें भी उसके साइड से सहाय होगी। एनीवेज, तो हम शुरू करते हैं कि कैसे पढ़े शास्त्र। इसके बारे में हमने इस पुस्तक के शुरुआत में ही बताया है, जो कि हमारा मेन बुक जो शुरू होता है। पिछले दो लेक्चर में हमने आगे की चीज़ें डिस्कस की, अभी हम यहाँ से पढ़ेंगे। तो <clears throat> शास्त्र कैसे पढ़ें, वैसे एक्चुअली यह जो हमने बताया है वो इस पुस्तक को ध्यान में लेकर बनाया है, क्योंकि यह भी अंत में शास्त्रों का कंपाइलेशन ही है। तो इसमें इसीलिए हमने पहले बताया है कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए यह। यदि इसको ध्यान में नहीं रखते हो ना तो फिर ऐसे ही आप किसी रैंडम नॉवल की तरह पढ़ लोगे और जो इम्पैक्ट हंड्रेड परसेंट आना चाहिए वो आप मिस कर लोगे। इसीलिए यह जानना बहुत आवश्यक है कि यह कैसे पढ़ें। तो <clears throat> कुछ समय के लिए जैसे जैसे आप दिव्य ज्ञान की पुस्तक के पन्ने पलटते जाएं, भूल जाइए कि आप कौन हो, कहाँ हो, क्या जानते हो और क्या मानते हो, सब कुछ भूल जाइए। यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं, हमने एक एक्चुअली इस पुस्तक को इन अ स्टोरी फॉर्म रखा है। इस, इस तरीके से हमने इसको लिखा है कि कोई भी व्यक्ति जब पढ़ेगा ना तो उसको ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा थियरीज में जाने की आवश्यकता नहीं होगी, उसको सारा क्रक्स इतने ही कुछ ही शब्दों में मिल जाएगा। बट क्योंकि हमने यह जो सीरीज शुरू की है वो हमने इसलिए शुरू की है कि सारा डिटेल में आपको ज्ञान मिले, इसलिए हम इन सभी एक एक पैराग्राफ्स को हम ठीक से समझाएंगे कि हम इसके अंदर क्या कहना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पर जो बात की कि भूल जाइए कि आप कौन हो, कहाँ हो, क्या जानते हो और क्या मानते हो, सब कुछ भूल जाइए। ऐसा क्यों? क्योंकि जब आपको शास्त्र पढ़ने हैं ना तो उसका सबसे पहला स्टेप है कि आपका क्लीन माइंड होना चाहिए, आपका शुद्ध चित्त होना चाहिए। क्यों? क्योंकि यदि आपका शुद्ध चित्त नहीं है तो उसके अंदर आपका personal ego, personal philosophies, personal feelings और पर्सनल बिलीफ्स को डाल दोगे, फिर उससे आप, आपने एक चश्मा डाल दिया है उससे कि जिसके अंदर ऑलरेडी दाग है, तो आप क्लियरली जो शास्त्र का ज्ञान है वो अब्जॉर्ब कर ही नहीं पाते हो। दैट इज वाई जब आप शास्त्र पढ़ते हो तो आपका कोई पर्सनल ईगो नहीं होना चाहिए। ईगो दो प्रकार के होते हैं शास्त्र पढ़ते वक्त, एक है नॉलेज का ईगो, एक है आइडेंटिटी का ईगो, कि भाई मैं तो ये हूँ। यह जानकर जब आप शास्त्र पढ़ने का शुरू करते हो कि भाई मैं तो, मैं तो क्या बोलता हूँ, अरे मैं तो इतना बड़ा इंसान हूँ, अरे मैं तो ये हूँ, अरे मैं तो वो हूँ, यह जानकर यदि आप शास्त्र पढ़ते हो तो आपके लिए प्रॉब्लम होगा, क्योंकि आप क्लियर क्लियर जो मैसेज है वो अंदर से नहीं पा पाएंगे। दूसरा नॉलेज का ईगो है कि जब आप शास्त्र पढ़ते हो तो आप ऑलरेडी कुछ आपका pre occupied knowledge, pre occupied mind है जिसमें ऑलरेडी कुछ चीज़ें इतने सालों से भरी हुई है, उसको लेकर आप जाते हो, तो उसका जो अहंकार होता है आपका, जो नॉलेज का अहंकार कि मैं तो इतना विज्ञान जानता हूँ, अरे मैं तो ये जानता हूँ, तो आप शास्त्रों का संपूर्ण जो क्लियर क्लियर जो विज्ञान है वह नहीं जान पाओगे। इसलिए आपको जो पर्सनल ईगो है, नॉलेज और आइडेंटिटी का, दोनों आपको त्याग देने चाहिए। दूसरा, आपकी कोई पर्सनल फिलोसॉफीज नहीं होनी चाहिए अंदर, क्योंकि आप ऑलरेडी फिलोसॉफीज भी लेकर चल रहे हो ना, तो आप जब जब पढ़ोगे बोले I don't agree with this, ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं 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 नहीं। सो बीच बीच में ही आपका ही मन आपको बीच में परेशान करेगा, अरे ये, ये तो इट डजेंट मेक सेंस, ये है वो है। तो आप पहले आपकी पर्सनल फिलोसॉफीज लेकर यदि बैठ गए ना, तो किसी भी चीज़ को लेकर आप ओपन नहीं हो पाओगे। क्लियर माइंड करके आपको शुद्ध चित्त से ही बैठना होगा। देन आपकी कोई पर्सनल फीलिंग्स उसके अंदर नहीं जानी चाहिए। आपकी पर्सनल फीलिंग्स जब कोई पर्टिकुलर चीज़ जीवन में चली जाती है ना, जैसे कि आपको हम एग्जाम्पल देते हैं, आपके परिवार में कोई झगड़ा चल रहा है, जैसे कि भाइयों बहनों के बीच में या फिर भाइयों भाइयों के बीच में प्रॉपर्टी का झगड़ा चल रहा है, तो जब आप उस चित्त के साथ, पर्सनल फीलिंग्स के साथ जब आप शास्त्र पढ़ते हो ना, तो ऑल्दो आप शास्त्र पढ़ रहे हो बट सिर्फ पढ़ने के लिए पढ़ रहे हो, सच में कोई अध्ययन नहीं हो रहा है, और उसके अंदर आप उस चीज़ों को ज़्यादा फोकस से ढूंढोगे जो आपकी करंट फीलिंग, करंट सिचुएशन से ज़्यादा मैच कर रही हो। मतलब आपकी, आप जो आप जो ऑलरेडी जानते हो उसको कंफर्म करने के लिए आप चेरी पिक करोगे उससे अंदर। That is why it is not necessary, it is very necessary कि आप अपनी पर्सनल फीलिंग्स को लेकर शास्त्रों को न पढ़ें, वरना यही होगा कि शास्त्र पढ़ोगे, भैया लगा कि भाई अरे मेरे भाई ने तो ये किया है, तो कोई भाई के बारे में कोई कोट मिला तो वो कोट उठाकर, वो श्लोक उठाकर उसको भेज दोगे, देखो ramayana में तो ये बोला है, इसमें तो ये बोला है, वो है। इट्स नॉट कम्प्लीटली रॉन्ग, पर वो बहुत केयरफुली करना होता है। यह हमेशा शास्त्रों को ऐसे इस दृष्टि से हालांकि नहीं देखना चाहिए, परंतु सिचुएशन है तो डेफिनेटली अपने जीवन में अप्लाई करने के लिए ही शास्त्र है। परंतु यह डिस्टिंक्शन हो जाता है कि आप पर्सनल फीलिंग को शास्त्रों पर थोपते हो या फिर शास्त्रों को पर्सनल फीलिंग पर थोपते हो, इन दोनों में बड़ा डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है। तो आपको पर्सनल फीलिंग्स के साथ यह नहीं पढ़ना चाहिए। और चौथा है नो पर्सनल बिलीफ। आप ऑलरेडी कुछ बिलीव कर कर बैठे हो कि नहीं नहीं नहीं, नहीं ये तो यही होता है, I am sure about it, और उसके बाद आप यदि शास्त्र पढ़ते हो और उसके अंदर कुछ अलग मिला ना, तो आप क्या बोलोगे फिर, शास्त्र गलत है, छोड़ो भाई ये सब तो साइड में रखो, नहीं पढ़ना है, तो आप फिर से फेल हो जाओगे। और पर्सनल बिलीफ पर क्यों इतना सारा विश्वास नहीं करना चाहिए, इसके बारे में हमने ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता दिया है कि भाई मनुष्य के अंदर जो, जो दोष चतुष्टय होते हैं वो कौन से होते हैं, उसके बारे में यदि आप, आपने यदि वह वीडियो नहीं देखा है तो इसी प्लेलिस्ट का दूसरा वीडियो देखिए, उसके अंदर सारा डिटेल में हमने बताया है। तो अभी आगे बढ़ते हैं, दूसरा या तीसरा, I am not sure, आप देख लीजिएगा। तो क्लीन माइंड कैसा होता है, जिसके अंदर पर्सनल ईगो नहीं होता है, पर्सनल फिलोसॉफीज नहीं होती है, पर्सनल फीलिंग्स नहीं होती है और पर्सनल बिलीफ नहीं होते हैं। एक बार क्लीन माइंड हो गया, उसके बाद क्या आता है वो हम पढ़ेंगे। सब कुछ भूल जाइए और एक शांत से कोने में बैठकर इस पुस्तक को ऐसे पढ़िए जैसे कि आप आकाश गंगा बीच, आकाश गंगा के बीच में तैर रहे हो और ब्रह्मांड आपसे बातें कर रहा हो। आप जानिए कि यह जो शास्त्र है, यह शास्त्र कोई रैंडम पुस्तकें नहीं है, नॉवेलें नहीं है जो किसी रैंडम व्यक्ति ने लिखी है। यह लिटरली भगवान का दिया गया ज्ञान है। ये भगवान का दिया गया ज्ञान है जिस भगवान ने ब्रह्मांड बनाया है। सो ब्रह्म स्वरूप में पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है। तो वह ब्रह्मांड आपको नॉलेज ट्रांसफर कर रहा है, आपको बता रहा है कि दिस इज sanatan, आप इस चीज़ को प्रैक्टिस करने जा रहे हो, आप इस चीज़ के भाग हो। तो यह आप इस फीलिंग से जब पढ़ोगे ना तो आपका डेडिकेशन, आपका सरेंडरेंस बहुत ही हाई होगा और रियलाइजेशन उतना ही फास्ट होगा। That is why it is very necessary कि आप एकदम शांत चित्त से पढ़ें। That is why calm mind is very necessary. Now इन सब की ज़रूरत क्यों है? वो इसलिए है क्योंकि ये कोई, ये पराविद्या जो है ना, यह जो जो स्पिरिचुअल नॉलेज है, जो sanatan संस्कृति का ज्ञान है, वह कोई साधारण भौतिक ज्ञान नहीं है, जो कि अपरा विद्याएं होती है, जो कि भौतिक जीवन का, जो हमारा भौतिक संसार का जो ज्ञान होता है उसको अपरा विद्या कहते हैं, वह नहीं है। यह पराविद्या है जो कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड का ज्ञान है और स्पिरिचुअल ज्ञान है, हमारे अस्तित्व का ज्ञान है। दैट इज़ वाई हम इसको ऐसे नहीं ले सकते कि हाँ क्लास में बैठे दिमाग में कुछ और चल रहा है, भूख लगी है तो खाना खाने का अभी वेट कर रहा हूँ, रिसेस कब आएगी, अरे वो लड़की मेरे सामने देख रही है, मेरे दोस्त ने मुझे ये मारा वो है। तो इस इस काइंड ऑफ डिस्टर्ब्ड माइंड से आपको शास्त्र नहीं पढ़ने चाहिए। आपको हमेशा शांत चित्त से शास्त्र पढ़ने चाहिए। और <clears throat> पढ़ने का भी जो तरीका है इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, क्योंकि अब आप जो पढ़ने जा रहे हो वो कोई साधारण सांसारिक ज्ञान नहीं है। हो सकता है आपने इसके बारे में कुछ पढ़ा हो, कुछ सुना हो और शायद औरों को इसके बारे में बताया भी हो, लेकिन आज कुछ समय के लिए सब कुछ भूल जाइए। जब आप शास्त्र पढ़ते हो तो यदि तो आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि अरे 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 मैं तो ये भी कहाँ सुना था, अरे वो कोई ये बोल रहा था वो बोल रहा था। नहीं, अनटिल एंड अनलेस कोई आचार्य से के मुख से आपने नहीं सुना है, और सब कुछ आपको डिस्कार्ड कर कर ही चलना चाहिए। ऐसा नहीं कि मैंने किसी वीडियो में किसी रैंडम व्यक्ति से, किसी एल फैल व्यक्ति से हमने यह सुना था, किसी कोई लड़की रील बना रही थी, कोई लड़का रील बना रहा था जो बोल रहा था कि ऐसे ऐसे करना होता है, आपके यहाँ पर ऐसे लगा दो, एक पत्ता लो, पत्ते पर फूक मारो, ऐसे करके यहाँ लगाओ, इससे आपका कुंडली जागृत हो जाएगा। सब नॉनसेंस है, सबको आपको ध्यान में नहीं लेना चाहिए। सीधा सीधा शास्त्र जो बता रहे हैं वो कंफर्म हो रहा है तभी इस चीज़ को मानो, वरना मत मानो, ठीक है। तो <clears throat> सब कुछ अभी कुछ समय के लिए भूल जाइए। आज हम इस ज्ञान की ओर इस तरह बढ़ेंगे जैसे एक आदर्श शिष्य आदर्श ज्ञान की प्राप्ति के लिए एक आदर्श शिक्षक यानी कि गुरु की ओर बढ़ता है। अपने आप को संपूर्णतः मूर्ख मान के एक आदर्श शिष्य आदर्श शिक्षक से, आदर्श गुरु से कैसे ज्ञान लेता है, यही अप्रोच आपका होना चाहिए जब आप शास्त्र पढ़ते हो। हालांकि इन मेजर केसेस आपका, आपका हर अधिकतर लोगों के लिए यह होगा कि उनके कोई गुरु नहीं होंगे तो सरेंडर कर नहीं पाएंगे और वो शास्त्र उस तरीके से पढ़ नहीं पाते। परंतु यदि नहीं है तो एटलीस्ट आप उस प्रिंसिपल्स को भी फॉलो करोगे ना शास्त्र पढ़ते वक्त, तो आपको बहुत सारा फायदा होगा। इनफैक्ट आप बहुत आगे होंगे उन लोगों से जो लोग ऐसे ही रैंडमली पढ़ रहे हैं शास्त्र। तो शास्त्र को कैसे पढ़ें? आदर्श शिष्य हमेशा आदर्श शिक्षक से कैसे ज्ञान लेता है? सबसे पहले अपने आप को संपूर्णतः मूर्ख मानकर। तो अपने आप को संपूर्णतः मूर्ख जानकर आप इस ज्ञान ज्ञान के लिए अप्रोच कीजिए। ऐसा स्वीकार कीजिए कि मैं कुछ नहीं जानता हूं और अपने मन को एक कोरा कागज बनाकर समर्पित कर दीजिए जिस पर कुछ भी पहले से लिखा हुआ नहीं है। आपने यह यह कहानी, यह कथा आपने सुनी ही होगी। एक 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 स्टूडेंट था, दो स्टूडेंट थे जो कि एक शिक्षक के पास गए, जो कि उनको सिखा रहे थे कि बांसुरी कैसे बजानी है, ठीक है। तो एक एक व्यक्ति गया, पहला व्यक्ति गया और उसने, वो स्टूडेंट था, उसने जाकर गुरु से बोला कि गुरुजी मुझे यह बांसुरी सीखना है, तो कितना फीस होगा? बोले तुम्हें कितना पता है, आपको कितना आता है? बोले कुछ नहीं आता है, मैं कम्प्लीटली ज़ीरो हूँ, आई हैव ज़ीरो नॉलेज. तो बोले तुम्हारे लिए दो हज़ार रुपये। और फिर दूसरे वाले, दूसरा वाला स्टूडेंट आया, बोले <clears throat> गुरुजी मुझे सीखना है बांसुरी, आप सिखाइए, आप बहुत अच्छा बजाते हैं और मैं भी बजाना चाहता हूँ। तो फिर जब गुरुजी पूछते हैं कि तुम बताओ तुम्हें कितना आता है, बोलता है मुझे इतना इतना आता है, मुझे ये ये वाला होल अच्छे से ये आता है, वो आता है, मुझे उसने सिखाया था, मुझे वहाँ उसने सिखाया था, फिर यहाँ तक आता है, ठीक है, तो ये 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 मैं ऐसे बजा देता हूँ, बजाओ देखिए, do, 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 देखिए मैंने ऐसा बजाया, ठीक है, तो अब अब बताइए आप कितना होगा? तो बोले तुम्हारे लिए होगा पाँच हज़ार रुपये। बोले क्या? वो उसको कुछ नहीं आता, उसके लिए दो हज़ार रुपये, मेरे लिए पाँच हज़ार रुपये, मुझे तो लगा मेरे लिए हज़ार रुपये बोलोगे, आधा करके दोगे, आपने तो डबल से भी ज़्यादा बोल दिया। तो बोले हाँ, क्यों? क्योंकि तुम अधूरे घड़े हो, तुम बहुत छलक रहे हो। सबसे पहले तो तुम्हें जो गलत नॉलेज मिला है ना अब तक, वो सारा क्लीन करना होगा। उसके लिए मुझे सिखाने से ज़्यादा, डबल से ज़्यादा मेहनत लगेगी। तो वो क्लीन करेंगे तब जाकर फिर जो सही नॉलेज है वो मैं फिट कर पाऊंगा। कि जो तूने यहाँ वहाँ से यहाँ वहाँ से सीखा है ना, वो तुम्हारे दिमाग में ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो उसके ऊपर में कोई, जहाँ जिस स्लेट के ऊपर ऑलरेडी कुछ लिखा हुआ है, ऐसे ही कुछ ना कुछ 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 लिखा हुआ है, उसके ऊपर आप कोई सुंदर पेंटिंग या फिर कोई और निबंध लिख नहीं सकते हो। समझ रहे हो? आपको यदि लिखना है, कोई सही चीज़ लिखनी है, तो उसके लिए पहले कागज़ कोरा होना आवश्यक है, उसके बाद ही अब जो लिखोगे वो क्लियरली दिखेगा। That is why it is extremely important कि आप जब सरेंडर करते हो शास्त्रों को, तो आप अपने दिमाग को कोरा कागज़ बनाकर सरेंडर कीजिए, तभी जाकर आप उस ज्ञान को प्राप्त कर पाओगे। और <clears throat> अब आगे बढ़ते हैं। आज हम सिर्फ इस ज्ञान को लेंगे नहीं, परंतु हम उस पर विचार विमर्श भी करेंगे, जो कि हम कभी नहीं करते हैं। देखिए, यह एक और चीज़ है जो कि लोग नहीं जानते हैं, नोटिस नहीं करते हैं कि शास्त्र लोग पढ़ तो लेते हैं, परंतु फटाफट फटाफट जैसे कोई न्यूज़पेपर हो वैसे पढ़ लेते हैं, उस पर कोई विचार विमर्श नहीं होता है, उसके ऊपर कोई चिंतन नहीं होता है, जो कि बहुत ही आवश्यकता है, आवश्यक है। और इसीलिए क्योंकि हम जानते हैं कि अधिकतर लोग ऐसे ही यह चीज़ें करते हैं, इसलिए हमने यह जो पुस्तक लिखा है, इस पुस्तक को लिखा ही ऐसा है कि आपको चिंतन करने के लिए मजबूर कर देगी। आपको खुद को चिंतन करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, यह बुक ही आपको मजबूर करेगी कि आपको चिंतन करना ही होगा उस ज्ञान के ऊपर।
क्योंकि हम जानते हैं कि अधिकतर लोगों को ये चीज़ें पता नहीं है। यदि नॉर्मली थियरी ही लिखूंगा तो लोग यहीं से पढ़ेंगे, अच्छा है, गुड गुड गुड, चलो जाने दो आगे। That's not what we want. हमें जब शास्त्र पढ़ने की, शास्त्रोक्त ज्ञान को जब हम पढ़ाते हैं तो हमें बहुत आवश्यक है कि उस उस जो यह जो ज्ञान है उस पर विचार विमर्श किया जाए, तभी आप इसको जीवन में अप्लाई कर पाओगे और तभी जाकर शास्त्र का ज्ञान आपके ऊपर एक्चुअली काम करेगा। That is why it is extremely necessary कि आप उस पर विचार विमर्श करें। पर अभी प्रश्न यह आता है कि ये दिमाग को ऐसा कोरा कागज बनाए कैसे? उसकी दो पद्धति, दो चीजें हैं, दो कंपोनेंट है ऐसा बनाने के। वो यह है कि पहले तो शरणागति बहुत आवश्यक है। शरणागति कैसे होती है? तीन चीज़ों से होती है। एक तो होती है सेवा से, जो कि आपको संत सेवा, गुरु सेवा करनी होती है, जो कि हम समझ पाते हैं कि अभी आपके आसपास यदि कोई ऐसा सानिध्य नहीं है संतों का या फिर साधुओं का या फिर गुरु का, तो ये थोड़ा टफ हो सकता है। हालांकि यदि आप कभी कभी भी किसी संतों के शरण में जा सकते हो तो जाकर उनकी सेवा करनी चाहिए, जितनी पर्सनल सेवा हो सके आपको करनी चाहिए। दूसरी है नियमबद्धता। आपकी शरणागति आपको बिल्ड करनी है ना, तो आपको नियमबद्धता बनानी ही होगी। इसके बारे में यदि आपको अधिक सीखना है तो आप जो हमारा वैदिक दिनचर्या पुस्तक है उसको पढ़ सकते हैं। इसके अंदर हमने डिटेल के अंदर सारा का सारा जो दिनचर्या के जो नियम है, आपको शास्त्र पढ़ने के लिए, एक आध्यात्मिक जीवन जीने के लिए आपके नियम, आपकी दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में डिटेल में हमने बताया है। प्रभातचर्या, साधनाचर्या, दिनचर्या, रात्रिचर्या और श्लोक संग्रह का पूरा पतला सा बुक है, आप एक आध घंटे दो घंटे में ख़त्म कर सकते हो। पर हाँ, इससे आपका पूरा जो जो नियमबद्धता का जो आपका कंपोनेंट है वो क्लियर हो जाएगा। तीसरा है त्याग। त्याग किसका? भोग का। यदि आप भोग में लिप्त हो और एट द सेम टाइम यदि आप सोच रहे हो कि नहीं मैं शास्त्र पढ़ूंगा और मैं प्राप्त कर लूँगा अल्टीमेट रियलाइजेशन को, वाइल मैं अपना भोग कर रहा हूँ, मतलब भोग भी चल रहा है साथ में योग भी कर रहे हैं, एकदम अपोजिट है एक दूसरे के। That is that is not possible to happen. हाँ, ये है कि आप मानते हो कि मैं भोग का संपूर्ण त्याग नहीं कर पा रहा हूँ, पर मैं प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है, मैं उसके लिए नियम बनाकर बैठा हूँ, उस उस चीज़ को स्टेप बाय स्टेप मैं उसको फॉलो करने का प्रयास कर रहा हूँ, धीरे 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 एक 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 करके मैं भोग का त्याग कर रहा हूँ। दैट इज सेकेंडरी थिंग, क्योंकि यदि आप ऑलरेडी उस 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 रास्ते पर हैं कि आप भोग का त्याग करने का प्रयास कर रहे हो, देन शास्त्र पढ़ने से आपका भोग का त्याग और फास्ट होगा, क्योंकि आपको ज्ञान मिलेगा, का आपको जो हायर टेस्ट है, जो उच्च रस है, वो शास्त्रों के पठन से मिलेगा। ऑटोमेटिकली ये लोअर रस के अंदर से आपका रस निकल जाएगा। परंतु हाँ, आपको वॉलंटरीली उसका त्याग करना चाहिए। भोग में अलग अलग प्रकार जो होते हैं, सभी को यदि एक शब्द में रखे तो दैट इज ब्रह्मचर्य। उसके बारे में यदि आपको जानना है तो हमारा ब्रह्मचर्य पुस्तक है, इसके अंदर हमने डिटेल के अंदर बताया है। तो आई थिंक आप में से अधिकतर लोग जो हमारे Veducation से जुड़े हैं उन्होंने यह सारी पुस्तकें ली ही है, तो उनके पास होगी ही, उन्होंने पढ़ी ही होगी। तो हम उनके लिए यह प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपने नहीं ली है, नहीं पढ़ी है, यदि आप लेना चाहते हैं तो आपको कमेंट में इसके लिंक मिल जाएगी। हमारा एक पैकेज है पूरा तीनों पुस्तक का एक साथ, फाइव इन वन, दो दो पुस्तक हम साथ में फ्री देते हैं, वो आप हमारी वेबसाइट से ले पाएंगे। वो आपको काफ़ी काफ़ी मतलब चालीस लगभग आधे प्राइस में मिल जाएगा। यदि आप सारे लेने जाओगे अलग अलग तो बहुत होगा, परंतु क्योंकि हम एक साथ भेजे तो हमारा जो मेन जो जो डिलीवरी का प्राइस होता है वो बहुत डाउन हो जाता है। दैट इज़ वाई हमने उसको एकदम डिस्काउंट में कर कर अवेलेबल करा है। यदि आपको लेना है तो आप हमारी Veducation की वेबसाइट से ले पाएंगे, जिसका लिंक नीचे होगा। तो शरणागति के लिए यह तीन चीज़ों का पालन करना बहुत आवश्यक है। और दूसरा जो है आवश्यक, दैट इज़ साधना। साधनाहीन व्यक्ति कभी भी शास्त्रों को नहीं समझ सकता है। आप भूल जाइए कि आप सिर्फ पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के आपको सारा रियलाइजेशन हो जाएगा, इट इज़ नॉट पॉसिबल. यदि आपका शास्त्रों का ज्ञान वास्ट है परंतु आप साधनाहीन हैं तो लगभग लगभग से कोई इतना लंबा कोई स्ट्रांग फर्क नहीं पड़ेगा, जो रियलाइजेशन है वो स्ट्रांग नहीं होगा, सिर्फ शैलो रियलाइजेशन होगा। <clears throat> परंतु यदि आप साधना युक्त हैं परंतु आपको शास्त्र शास्त्र आपने थोड़े ही पढ़े, फिर भी आपको उसका रियलाइजेशन बहुत ही हाई लेवल का होगा, बहुत ही हाई लेवल का होगा। दैट इज़ वाई <clears throat> इसके इसको लेकर बहुत सारे उदाहरण भी हैं, परंतु हम अभी बता नहीं पाएंगे क्योंकि यह वीडियो फिर से बहुत बड़ा हो जाएगा और फिर एक घंटे का फिर से हम वीडियो नहीं बनाना चाहते, इसलिए हम <clears throat> इस चीज़ों को अभी ब्रीफ ही रखेंगे। ठीक है, अभी <clears throat> आगे बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न यह आता है कि साधना के बारे में कवर कर लिया, वैदिक दिनचर्या का पालन कर लेंगे, शरणागति हो जाएगी, ब्रह्मचर्य का पालन कर लेंगे, परंतु अब शास्त्र पढ़े कहाँ से? That is the third step. तो इसमें हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे, हम आपको फटाफट बता देते हैं। सबसे पहले मैंने कैसे पढ़ा था, मैंने शुरुआत कैसे की थी? मैंने शुरुआत की थी आर्काइव से। आर्काइव डॉट ऑर्ग करके एक वेबसाइट है जो कि पब्लिक लाइब्रेरी है, जहाँ पर बहुत सारे पुस्तक आपको सर्च करने पर ऐसे ही मिल जाते हैं। आपको सर्च करना होगा कि मुझे ये पुस्तक मिलना है, ये है, तो उसके जो अलग अलग प्रकाशन के हैं आपको मिल जाएंगे और आप वहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। परंतु उसका लिमिटेशन ये है कि वो बहुत ही अनऑर्गेनाइज्ड है। आप, आपको आपको खुद को पता होना चाहिए कि आप क्या कौन किन से पर्टिकुलरली पढ़ना चाहते हैं, फिर आपको खुद रिसर्च करना होगा कौन सा ऑथेंटिक है कौन सा इनऑथेंटिक है, और बहुत सारी चीज़ें चलेगी। सो आर्काइव पर जा सकते हो, पर इसके कुछ जो लिमिटेशंस है उसको ध्यान में रखकर। दूसरा है वैदिक स्क्रिप्चर्स डॉट कॉम, यह यह भी बहुत अच्छा है। इसके ऊपर आपको सिर्फ वेद मिलेंगे, दैट इज़ इट्स लिमिटेशन. बहुत ही अच्छे से उन्होंने यह बना है वेबसाइट, हालांकि इसमें अलग अलग टीकाएं भी है, that is also good thing, परंतु उस पर सिर्फ आपको वेद वेद मिलेंगे और सब कुछ नहीं मिलेगा।
तीसरा है विजडम लिब डॉट ऑर्ग। यह भी बहुत सुंदर वेबसाइट है, इस, इसको भी हमने बहुत यूज़ किया था, परंतु इसका लिमिटेशन यह है कि वह सिर्फ इंग्लिश में ही सब कुछ है, उसमें कोई और भाषा में नहीं है, और उसमें लिमिटेड स्क्रिप्चर्स हैं, कम स्क्रिप्चर्स हैं। हालांकि और धर्मों के भी है, जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है, और भी धर्मों के अलग अलग स्क्रिप्चर्स आपको वहाँ पर मिल जाते हैं, परंतु स्वयं sanatan धर्म के लिमिटेड स्क्रिप्चर्स हैं, क्योंकि कोई एक व्यक्ति है जो इसको टाइप करके या फिर कुछ करके ऐसी सब चीज़ें कर रहा है, स्कैन करके लेट्स से, इसलिए वो चीज़ें बहुत ही स्लो आगे बढ़ रही है, बहुत ही लिमिटेड शास्त्र आपको वहाँ पर मिलेंगे, पर जो है वो अच्छे हैं। चौथा है महाकाव्य डॉट कॉम। इसके ऊपर आपको बहुत सारे शास्त्र मिल जाएंगे जिसको आप फ्लिप बुक की तरह पढ़ पाते हो, परंतु इसका लिमिटेशन यह है कि वह उसके ऊपर बहुत सारी एड्स हैं, मतलब हर हर कोने में यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ एड्स हैं, एक बैक मारने पर एक और पूरा पॉपअप एड आ जाएगा, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो अनोइंग हो जाता है। And second thing, it is slow comparatively, और सब वेबसाइट से काफ़ी स्लो है, पर हाँ आप यदि पढ़ना चाह सक चाहते हो तो ये भी बहुत अच्छी है। पांचवा है sanskrit डॉक्यूमेंट्स डॉट ऑर्ग। इसके ऊपर लगभग लगभग आपको सारे शास्त्र मिल जाएंगे, पर इसका यह लिमिटेशन है कि यह सिर्फ sanskrit में ही मिलते हैं आपको, इसके अंदर आपको भाषांतर नहीं मिलता है। तो जब हमने शास्त्र पढ़ना शुरू किया था तो हमने बहुत सारे यह प्रॉब्लम्स फेस की थी, परंतु हमने ये जो सात आठ साल का जो हमने शास्त्रों का अध्ययन किया उसके दौरान हमने अपने पर्सनली अपने पास एक शास्त्र का पूरा कलेक्शन बनाया था, जिसके अंदर लगभग लगभग सारे शास्त्र आ जाते थे। उसमें भी अलग अलग भाषाओं के अलग अलग टीकाएँ, अलग अलग प्रकाशनों के, ये सारी चीज़ें हमने आ, हमारी पर्सनल लाइब्रेरी में बनाई थी। तो इसलिए उसको हमने पब्लिकली अवेलेबल किया है एक एप्लीकेशन के रूप में, जो कि है वेरिफिकेशन लाइब्रेरी है। यदि आप एंड्रॉयड में हैं तो आप प्ले स्टोर के ऊपर सर्च कर सकते हैं, आईओएस में है तो आप ऐप स्टोर के ऊपर सर्च कर सकते हैं। सिर्फ वेरिफिकेशन लिखिए आपको मिल जाएगा। वेरिफिकेशन लाइब्रेरी लिख सकते हैं, वेरिफिकेशन लिख सकते हैं, आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा। उसके अंदर एक हज़ार आठ से ज़्यादा शास्त्र ऑलरेडी हैं, अलग अलग भाषाओं में है, इंग्लिश हिंदी तो है ही है, साथ में जहाँ जहाँ हमको गुजराती, मराठी, उड़ीसा का जो ओडिसी और जितने भी Odia, sorry not Odissi, Odia और ऐसे जितने जितने हमको मिले हैं वो इस, उतने हमने ऑलरेडी अपलोड किए हैं और कॉन्स्टेंटली हमारी टीम उसके ऊपर काम भी कर रही है और भाषाओं को लाने के लिए। और इस लाइब्रेरी को हमने एक्सट्रीमली ऑर्गेनाइज बनाया है, बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज रूप में हम, हमने इस लाइब्रेरी को बनाया है। तो यदि आप इसको पढ़ेंगे तो क्लियरली आपको पता चलेगा कि हाँ मुझे कौन सी गीता पढ़नी है। लगभग पचास टाइप की तो हमने सिर्फ गीताएं रखी हैं। तो ये गीता पढ़नी है क्लिक करो, कौन सी टीका पढ़नी है वो क्लिक करो, सीधा सीधा इंडेक्स आ जाएगा, ये चैप्टर क्लिक करो, आप वहाँ पर पढ़ पाएंगे। शिव पुराण, ये खंड, ये अध्याय, ये संहिता जो आपको करना है क्लिक करो, आपको सीधा मिल जाएगा, आप पढ़ पाएंगे। तो हमने बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड बनाया इसके ऊपर, इंडेक्सिंग के ऊपर हमने पर्सनल एक एक शास्त्र में बहुत मेहनत की है, तो आप वो भी पढ़ पाओगे। और इन सबको हमने इंडेक्स किया है, तो आप सीधा चैप्टर पर क्लिक कर पाओगे, खंड के ऊपर क्लिक कर पाओगे, अध्याय पर क्लिक कर पाओगे, और सीधा चैप्टर के ऊपर जब आप अध्याय के ऊपर क्लिक करते हो तो सीधा आपको वहां ले जाएगा।
और जो हमने अपलोड किए हैं, हमने प्रयास किया है कि हम चेक करें सारे के सारे शास्त्र की इसमें से ऑथेंटिक कौन से हैं। हालांकि यह है कि कुछ लिमिटेशंस रहती है, हमेशा कहीं ना कहीं आपको कुछ ऐसी चीज़ें रह जाती है जो कि ध्यान बाहर निकल जाता है। ऐसा होता है तो आप हमेशा हमको मेल कर सकते हैं कि ये वाला शास्त्र यहाँ पर इनऑथेंटिक है, तो हम उसको चेक कर कर फिर उसको हटा देंगे, और यदि आपके पास ऑथेंटिक है तो भी आप भिजवा सकते हैं, हम उसको उसको भी अपलोड करवा लेंगे। बट हाँ, अभी हमने 99% सारी चीज़ें चेक की है, सभी की सभी ऑथेंटिक है। और इसकी Website भी है, यदि आपको लैपटॉप के ऊपर चेक करना है, आपके पीसी के ऊपर चेक करना है, तो आप Veducation डॉट वर्ल्ड जो एक्सरसाइज जो Website है उसके ऊपर आप जा सकते हैं और उसके ऊपर आपको लाइब्रेरी मिल जाएगी। और on top of all these things, सबसे बड़ी बात यह है कि उसको हमने कम्प्लीटली फ्री रखा है, हमने कोई ऐड भी इसके अंदर नहीं चलाई है। हमारा मंथली अभी लगभग लगभग पचास साठ सत्तर हज़ार तक था, तो सिर्फ ये सर्वर का और यहाँ वहाँ का जो और और जो हमारी सर्विसेज होती है उसी के उसी के खर्चे हमारे आ जाते हैं। हमें डोनेशन मिलता है यहाँ वहाँ थोड़ा थोड़ा, लगभग तीस चालीस प्रतिशत हमारा उसमें से निकल जाता है, परंतु फिर भी और भी जो है सारा खर्चा हमारी जेब से ही जाता है। पर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे देखे तो, जब तक हम निकाल पाते हैं वह लक्ष्मी हम निकालेंगे, जब नहीं निकाल पाएंगे तो आपको बताएंगे, फिर आप कुछ कीजिएगा। परंतु अभी तो हम निकाल रहे हैं, ठीक है। पर हाँ, यदि आपको फिर भी लगता है कि आप उसको सहाय करना चाहते हैं तो आप उसी Website के ऊपर डोनेशन का भी हमने लिंक दिया है, तो आप जो भी यथा इच्छा यदि आप देना चाहते हैं, यथा इच्छा यथाशक्ति आप दे सकते हैं। पर कोई कंपलसरी फीस नहीं है, आपके पास कुछ नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है देने की। हमारे लिए यही दक्षिणा होगी कि आप उस लाइब्रेरी का पूर्ण भरपूर उपयोग करो, अच्छे से उपयोग करो और शास्त्रों को रेगुलरली पढ़ो। तो अभी यदि आपको पढ़ना है तो आपको सिर्फ इस एक एप्लीकेशन की आवश्यकता है, सारे के सारे शास्त्र आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। अभी नेक्स्ट प्रश्न यह आता है कि चलो शास्त्र मिल भी गए, कैसे पढ़ना है ये भी मिल गया, सब पता चल गया। अभी प्रश्न आता है कि किस क्रम में पढ़े, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले जब हमें हमको जब लोग पूछते थे कि आ, आप आप ये सब ज्ञान देते हो, हमें भी लेना है, कहाँ से शुरू करें, तो हम जनरली भगवत गीता का नाम देते थे कि which is the very fundamental knowledge of the scriptures, शुरुआत यहाँ से होती है। परंतु हमने जब लोगों को बताया तो लोग पढ़ पढ़ कर भी वापस आकर हमको यह बोलते थे कि भैया हमने पढ़ तो लिया भगवत गीता, परंतु कुछ पता ही नहीं चला, कुछ समझ ही नहीं आया, मतलब थोड़ा थोड़ा यहाँ वहाँ पता चला, बट फिर भी कोई ऐसा कुछ सिग्निफिकेंट जो चेंज आना चाहिए वो नहीं आया। तो कोई और सरल सरल पुस्तक बताइए जो हमको और ज़्यादा बेसिक से हमको समझाए। That is why हमने यह पुस्तक लिखा, बॉस पुस्तक, बेसिक्स ऑफ sanatan संस्कृति। इसलिए अभी हमारा सबका अभी सबके लिए यही सलाह होती है कि यदि आपको शास्त्र पढ़ना शुरू करना है तो सबसे पहले आप बॉस पुस्तक पढ़िए। और हम हम आपको गारंटी देते हैं कि बॉस पुस्तक पढ़ने के बाद आपको कोई भी शास्त्र समझना है ना, वो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा, क्योंकि आप अधिकतर लोगों का बेसिक्स ही क्लियर नहीं होता है, तो फिर और सब चीज़ें कंफ्यूज कर जाती है, कोई समझ भी नहीं आता। पर वंस आप अपना बेसिक्स क्लियर कर लेते हो ना, तो आपको सारे शास्त्रों का अंडरस्टैंडिंग बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो जाता है। उसके बाद I suggest कि आपको वैदिक दिनचर्या पढ़नी चाहिए, ब्रह्मचर्य पढ़ना चाहिए, क्योंकि इससे आपका साधना और शरणागति का क्लियर हो जाएगा। बट हाँ, यदि आपको नहीं भी पढ़ना है या आप, आपको लगता है कि नहीं मैं तो ब्रह्मचर्य का पालन कर पाता हूँ, वैदिक दिनचर्या कर रहा हूँ, नो प्रॉब्लम, सीधा बॉस से आप भगवद गीता पर शुरुआत कर सकते हैं। तो नेक्स्ट आपको भगवद गीता पढ़नी चाहिए, उसके पश्चात आपको ramayana पढ़ना चाहिए, उसके पश्चात आपको भागवत महापुराण यानी कि श्रीमद् भागवतम पढ़ना चाहिए, उसके पश्चात आपको mahabharat पढ़ना चाहिए। अब इतना पढ़ते हैं ना यदि आप, आप तो कम से कम तीन से चार साल लग जाएंगे। हम हमारा यह मानना है कि यदि आप ध्यान से अच्छे से यदि ramayana, भागवत पुराण और mahabharat mahabharat पढ़ेंगे ना, तो ये बहुत बहुत बड़ी पुस्तक ग्रंथ है, तो इतना पढ़ने में आपके कम से कम तीन चार साल लग जाएंगे। तो वाइल आप यह पढ़ रहे हो ना, ऐसे में यदि आपकी साधना सही से चल रही है ना, तो आपकी साधना की वृद्धि ऑटोमेटिकली होगी। आप जैसे कि आपने शुरुआत किया था एक Hare Krishna महामंत्र की माला से, तो जैसे जैसे आप पढ़ रहे हो ना, तो it is very natural कि आपका साधना बढ़ना चाहिए, उसका क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों बढ़ना चाहिए। यदि नहीं बढ़ रहा है ना, तो आप सही से नहीं पढ़ रहे हो, कोई ना कोई प्रिंसिपल यहाँ पर जो हमने बताया वह मैच नहीं हो रहा है। तो आप बहुत ध्यान रखें कि आप अपने आप को साधना रूप साध अपनी साधना को बहुत ही शक्तिशाली बनाएं, धीरे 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 उसको बढ़ाएं, तभी यह शास्त्र पढ़े हुए आपको सच में हृदय में से भगवान उसका रियल ज्ञान है वह रिवील करेंगे, वरना नहीं होगा। भगवान भगवद गीता में बोलते हैं ददामी बुद्धि योगम तम, भगवान बोलते हैं कि मैं ही आपको बुद्धि देता हूँ। यदि शास्त्रों को भी समझना है, कुछ भी चीज़ों को दुनिया भी करना है, वो भगवान ही बुद्धि देते हैं। तो यदि आप नहीं साधना कर रहे हो तो भगवान बुद्धि देंगे ही नहीं, और आपके हृदय में जो शास्त्रिक ज्ञान का जो स्फुरणा होना है वो स्फुरण ही नहीं होगा। अतः बहुत ही ज़रूरी है कि आपकी साधना इतने समय में तो आपकी उच्च लेवल की साधना होने हो जानी चाहिए। कम से कम आप दिन के डेढ़ दो घंटे का तो आप साधना करते ही होने चाहिए, and that is good enough. यदि आप सोलह माला करते हो भगवान Hare Krishna महामंत्र की अच्छे से, so that is very much good enough आपकी साधना के लिए। और दूसरी बात यह है कि इतना पढ़ो ना तब तक आपको आपकी परंपरा की प्राप्ति भी कर लेनी चाहिए। आपको कोई ना कोई एक परंपरा चूज कर लेनी चाहिए, ऑथेंटिक परंपरा, और उसको उनको कांटेक्ट करके उनकी गाइडेंस में आपको आ जाना चाहिए। तब जाकर इसके पश्चात फिर आगे वही आपको गाइड करेंगे कि आगे क्या पढ़ा जाए, ठीक है, क्योंकि आपने ऑलरेडी जो रिक्वायरमेंट्स है वो फुलफिल कर ली होगी ऑटोमेटिकली इतना पढ़, पढ़ने के पश्चात। तो इसके बाद परंपरा प्राप्ति कीजिए, फिर उन्हीं को पूछिए कि आगे हम क्या करें, वही आपको गाइड करेंगे। परंतु लेट से आप यह नहीं कर पाए तो आगे फिर आप नीति शास्त्र पढ़ सकते हो, सूत्र शास्त्र पढ़ सकते हो, और पुराण भी है वह भी पढ़ सकते हो। या यदि एंड अगेन एक और चीज़ है जो हम आपको रिकमेंड करते हैं वो यह है कि आप फिर से भगवद गीता पढ़ो, फिर से ramayana पढ़ो, फिर से भागवत पुराण पढ़ो, क्योंकि जनरली कोई भी शास्त्र आप एक बार पढ़ने में उसका पाँच प्रतिशत भी उसका जो रियल क्रक्स है वो नहीं समझ पाओगे। आप रिपीटेडली यदि पूरा जीवन भी सिर्फ भगवद गीता भी पढ़ते हो ना, तो हर बार आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा, हर बार आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा।
So it is very necessary कि आप रिपीटेडली इन शास्त्रों को भी पढ़ते रहो। परंतु फिर भी फिर आपको यदि पढ़ना है तो आप नीति शास्त्र, सूत्र शास्त्र भी पढ़ सकते हैं। अब एक प्रश्न यह आता है इसके बाद कि आप सब बोले पर वेद के बारे में तो बोले नहीं, वेद क्यों नहीं पढ़ना है क्या? अभी देखिए, अभी ट्रेंड ऐसा चल रहा है कि हर किसी को वेद पढ़ना है। हर किसी को यह लगता है कि अरे नहीं नहीं, मुझे वेद से वंचित क्यों रखा है, मैं वेद पढ़ूंगा, मैं लूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा। देखिए, वेद इतना सरल नहीं है पढ़ना, ठीक है। दूसरी बात, वेद कोई फन के लिए पढ़ने वाली चीज़ है भी नहीं। वेद में अधिकतर लोग जो यह बोलते हैं ना कि हमसे यह रखा गया है, वो रखा गया है, हमें क्यों नहीं पढ़ने देते, ये है वो है, इतने सारे रूल्स एंड रेगुलेशन ये सब क्यों है, हमारे पास, हमारे साथ ना इंसाफ़ी हो रही है, हमें भी अधिकार होना चाहिए वेद पढ़ने का। चलो दिया अधिकार, आप शुरू करो। आई गारंटी यू, आप, आप दो दिन भी नहीं पढ़ोगे और फिर रख दोगे। यू नो वाई? क्योंकि वेद एक्सट्रीमली बोरिंग है, वो एकदम कंटेम्प्ररी शास्त्र है, ठीक है। या इसमें आपका कोई फन नहीं होगा, उसमें स्तुतियां हैं, अलग-अलग भगवान के जो अलग-अलग रूप है, भगवान के जो अलग-अलग जो देवी देवताओं के जो अलग-अलग रूप है उनकी स्तुतियां हैं, यज्ञ का आवाहन है, आवाहन मंत्र है, ऐसी सारी चीज़ें हैं। कोई इंटरेस्टिंग चीज़ है, हाँ ऐसा नहीं है कि एकदम बोरिंग है something, there are some places जहाँ पर आपको इंटरेस्ट आएगा, बट एक मॉडर्न माइंड के लिए वेदों में इंटरेस्ट लेना इट इज़ एक्सट्रीमली हार्ड. इसलिए व्यासदेव जी ने पुराण लिखे हैं, जिससे हम जो कलयुग के जीव हैं उनको इसके अंदर प्रॉपरली हम इंटरेस्ट भी बिठा सके और हम उसमें से सारा जो वैदिक ज्ञान है वो पुराण और इतिहास आदि में से हमको मिल जाए। परंतु यदि आपको वेद पढ़ना भी है तो रूल यह है कि आप ऑलरेडी परंपरा में होने चाहिए। दूसरी बात, आपका उपनयन संस्कार होना चाहिए, आप द्विज होने बहुत आवश्यक हैं। और उपनयन मतलब कि जो जनेऊ होता है, जनेऊ का आपका उपनयन संस्कार होता है, वह होना बहुत आवश्यक है। और तीसरा कि आपका गुरुकुलवास के अंदर ही आप जनरली वेद पढ़ते हो, ऐसा नहीं है कि आप इंडिपेंडेंटली पढ़ना शुरू करते हो कहीं पे भी, नहीं, आप हमेशा गुरु के अंडर ही वेद पढ़ना शुरू करते हो और आपका पूरा जो वेद अध्ययन है वो गुरु के अंदर गुरुकुलवास में ही होता है। अतः यह इसके नियम है, इस चीज़ को लाइटली मत लीजिए, ऐसा मत समझिए कि नहीं नहीं हाँ मतलब ये है, ये दिया है ना, आपने ही अपनी वेबसाइट पर अपने ऐप पर दिया है, हम क्यों ना पढ़ें। देखिए, हमने इसलिए दिया है जिससे हर किसी को एक्सेस मिले, जिनको, जिनको अधिकार है, जो ऑलरेडी रिक्वायरमेंट्स को मीट करते हैं वह पढ़ सके। बाकी आपको रिस्पॉन्सिबल स्वयं बनना चाहिए और ऐसे ही रैंडमली नहीं पढ़ना चाहिए। मैंने खुद ने, क्योंकि मैंने जो, जो और जो आ, क्या बोलते हैं, जो वेदांग है, वो वेदांगों को हमने अभी तक नहीं पढ़ा है। हमने गुरुकुलवास में जो कंटेम्प्रेरी हमने बचपन से जो हमारा स्टडी होना चाहिए sanskrit का और जो वेद निरुक्त और जो भी हमारा है, जो ज़रूरी स्टेप्स हैं, वो हमने नहीं किए हैं। इसलिए हमने खुद ने भी वेद नहीं पढ़े हैं और हम कभी पढ़ना भी नहीं चाहेंगे विदाउट उसको, जब तक हम इन चीज़ों को फॉलो नहीं कर, कर लेते। और सच बताएं तो मेरा कोई ऐसा पर्टिकुलर इंटरेस्ट है भी नहीं इसको पढ़ने का। आप क्या कर सकते हैं वेद के लिए? आप ये कर सकते हैं कि जो लोग वेद पढ़े हुए हैं उनसे, उनमें से जो सीख है वो उनसे सुन सकते हैं। जैसे कि जो कोई ऑथेंटिक ब्राह्मण है, ऑथेंटिक कोई वेद पाठी है, तो आप उनसे जाकर उनसे सलाह ले सकते हैं चीज़ों को लेकर। आप उनको बता सकते हैं कि हमको इस सिचुएशन को लेकर आप वेदोक्त जो सलाह है वो हमको दीजिए, और उनसे वह सुन सकते हैं। परंतु sanskrit में प्रॉपर जो वेद मंत्र है वो आपको नहीं सुनना चाहिए और ना ही आपको पढ़ना चाहिए। उससे बहुत ही आपका एक अपराध लगता है आपको उस चीज़ को लेकर, क्योंकि उसमें यदि एक, एक अंग की मात्रा या आ की मात्रा भी यदि आपने छोड़ दी ना, तो वो वेद मंत्र को गलत से उच्चारण करने का भी आपको अपराध लगता है। और यदि आप वेद मंत्र का उच्चारण भी यदि आप गलत अवस्था में कर रहे हो, यदि आप संपूर्ण रूप से शुद्ध नहीं हो, तो भी आप, आपको उसका अपराध लगता है। तो अंतिम, अंतिम रूप से फिर नरकगामी होने से अच्छा यह है कि हम उसको पढ़े ही नहीं। और यह चीज़ें बहुत ही सीरियस लेने वाली चीज़ें हैं, सीरियसली लेने वाली चीज़ें हैं, ये कोई मजाक की हल्के में लेने वाली चीज़ें नहीं हैं। तो मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ, हालांकि जो लोग पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने ही वाले हैं, ठीक है, परंतु मेरा यह रिकमेंड है, रिकमेंडेशन है, मेरी यह प्रार्थना है कि जब तक आपका अधिकार ना हो तब तक आप उन स्पिरिचुअल प्रोसेसेस में ना जाए। वन ऑफ देम इज वेदाध्ययन, जो कि आपको नहीं करना चाहिए। हालांकि यह जो, अ, हमने पढ़ा, यह सब, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे, हमारे यह सीरीज है जो sanatan संस्कृति का मूल ज्ञान, उसी के अंदर पढ़ेंगे। और इसी के अंदर आपको सारे प्रश्नों का जवाब आपको ऐसे ही मिल जाएगा, आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कुछ और पढ़ने की। यदि आप एक सीरीज को भी सेंड, आप प्रॉपरली या एक, एक पुस्तक को भी आप, आप यदि अच्छे से पढ़ लेते हो ना, और इसमें लिखा है इतना पालन कर लेते हो ना, तो आपका मोक्ष इतने से ही हो सकता है। इ-, क्योंकि इसके अंदर सारे शास्त्रों का जो क्रक्स है ना, वो हमने इसी के अंदर कंपाइल किया है। यदि आप नहीं खरीद सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम उसी के ऊपर सीरीज बना रहे हैं, आप देख लेंगे, ठीक है। अभी, अभी तो हम यहाँ पर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि अशांत मन को शांत कैसे करें, क्योंकि शास्त्र पढ़ने का एक और उद्देश्य यह भी है कि व्यक्ति अशांत होता है और उसको पता चलता है कि मुझे अभी शांति चाहिए है, तो मैं क्या पढ़ूं उससे मेरी, मेरे जीवन में शांति आए। इतना सब कुछ जीवन में चल रहा है और मन इतना अशांत है कि अभी जीने का मन नहीं कर रहा है, तो ऐसे में अशांत मन को शांत कैसे करें, इसके ऊपर हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक, तब तक क्या, दाल रोटी खाओ और हरि गुण गाओ।